हेलो एवरीवन, मेरा नाम रजत है, मैं एज ए सॉफ्टवेयर टेस्टर काम करता हूँ। Software Testing जॉब प्रोफाइल के इंटरव्यू में जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उन्हीं क्वेश्चंस को हम इस इंटरव्यू क्वेश्चन सीरीज में डिस्कस करेंगे।
इंटरव्यू क्वेश्चन सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे how would you know that the testing is enough. आप कैसे पता लगाएंगे कि Testing enough है? सो, पहला पॉइंट जो हमें नोट रखना है इसके अंदर, testing can never be hundred percent complete but it should be sufficient to provide the confidence in the quality of the software. हम टेस्टिंग को 100% नहीं कर सकते, बट जो टेस्टिंग हम परफॉर्म कर रहे हैं उससे आपके पास एक क्वालिटी प्रोडक्ट आना चाहिए, एक क्वालिटी प्रोडक्ट आप दे पाए अपने एंड यूजर को, क्लाइंट को। सो वो, आ, उतना कॉन्फिडेंस टेस्टिंग परफॉर्म करने से आ, आ जाना चाहिए। सो पहला पॉइंट ये। इसके अलावा आप का जो एप्लीकेशन अगर उसका फंक्शनलिटी स्टेबल है तो आप बोल सकते हैं कि Testing enough है इस स्टेज पे। जो भी आपका एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन के अंदर कोई भी मेजर या इंपॉर्टेंट डिफेक्ट नहीं बचा होना चाहिए, तो आप बोल सकते हैं कि Testing is enough. एंड जो भी आपके डिफेक्ट जो आपने पहले रिपोर्ट किए हैं क्या वो फिक्स हो चुके हैं या नहीं, सो वो भी अगर फिक्स हो चुके हैं तो आप बोल सकते हैं कि आपका, आपकी जो टेस्टिंग है वो इनफ है। इसके अलावा जो भी आपका रिक्वायरमेंट है या जो आपके यूज केसेस हैं वो आप टेस्ट कर चुके हैं वो पास है या नहीं, सो वो भी अगर पास है, आप टेस्ट कर चुके हैं तो आप बोल सकते हैं कि आपकी जो टेस्टिंग है वो इनफ है। एंड जो भी आपने, आपने जो टेस्ट केसेस लिखे हैं क्या टेस्ट कवरेज आपका एक एक्सेप्टेबल, अ, लेवल पे है या नहीं, अगर एक एक्सेप्टेबल लेवल पे है सो आप बोल सकते हैं कि Testing enough है, टेस्टिंग को आप स्टॉप कर सकते हैं। सो ये डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स हैं जिसको आप, अ, इस क्वेश्चन में रख सकते हैं कि आपकी Testing enough है या नहीं। सो, इस वीडियो में हमने कवर किया कि हम कैसे पता लगा सकते हैं कि Testing is enough और नॉट। सो इस वीडियो में अगर कोई भी डाउट अगर आपको है तो सो अपना डाउट आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या मुझे लिंक्डइन पे मैसेज कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प कर पाऊंगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट इंटरव्यू क्वेश्चन के साथ।